नींद ना आने की समस्या यानी अनिद्रा की समस्या दोस्तों इतनी बेकार होती है ना कि अगर आपको अच्छे से नींद नहीं आती है तो आप दिन भर थका थका महसूस करेंगे, आंखों में धुंधलापन रहेगा, आंखों में डार्क सर्कल हो जाते हैं, सर बहुत ज़्यादा दुखता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है और आप कोई भी काम अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो आज मैं आपके साथ ऐसे तीन नुस्खे शेयर करूंगी जिनको आजमा कर अगर आपको भी नींद अच्छे से नहीं आती है ना तो आप इन्हें आजमा लेना, एकदम अच्छे से पहले दिन से ही आपको फ़र्क नज़र आएगा, बेहद ही अच्छी नींद आएगी आपको। और ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगी जिसके लिए आपको बहुत सारे पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल साधारण और सस्ते नुस्खे हैं दोस्तों, लेकिन सौ परसेंट कारगर हैं। जिनको भी ये समस्या है आजमा सकते हो। तो हमारे पास यहाँ पे सबसे पहले त्रिफला पाउडर है। त्रिफला पाउडर आप घर में भी बना सकते हो और आप बाज़ार से भी ला सकते हो। बेहद ही बढ़िया होता है आपके लिए त्रिफला पाउडर दोस्तों। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। अक्सर आपने सुना होगा त्रिफला पाउडर उनके लिए फ़ायदा ज़्यादा करता है जिनको पेट संबंधित समस्याएं रहती हैं, लेकिन जो नींद की समस्या है ना वो भी कहीं ना कहीं इसी से जुड़ी हुई है। तो आप इसको एक बार ज़रूर आजमा कर देखना, सिर्फ सप्ताह भर आजमा लेना। मैं हमेशा आजमाने के लिए आपको नहीं बोल रही हूँ, आपको इससे हंड्रेड परसेंट फ़ायदा लगेगा दोस्तों। तो आपको क्या करना है, रोज़ाना एक चम्मच, बड़ी चम्मच है तो आधा चम्मच ले ले, बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। इससे आपका पेट भी अच्छे से साफ होएगा, नींद भी अच्छे से आएगी और सारी समस्याएं जो नींद ना आने की है ना उनसे आपको छुटकारा मिलेगा दोस्तों। आधा चम्मच लेकर आपको गिलास में डाल लेना है। अब अगली चीज़ हमें क्या लेनी है, अक्सर आप देखते होंगे शहद का इस्तेमाल आप सर्दियों में ज़्यादा करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, आप इसका इस्तेमाल गर्मियों में भी कर सकते हो। बस डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हो। तो आपको यहाँ पे एक चम्मच भरकर शहद ले लेना है और वो भी इसी के अंदर डाल लेना है। जो हमने त्रिफला पाउडर ऐड किया है ना, इसी में आप शहद भी डाल लें, एक चम्मच फुल भरकर आप शहद लेंगे। अब ऊपर से आपको क्या करना है, जैसे हम सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा गरम-गरम चीज़ों में इसको लेते हैं, जैसे काढ़ा वगैरह लेते हैं, कोई ब्लैक टी लेता है, कोई ग्रीन टी लेता है, तो उसमें इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इस समस्या के लिए आपको इसको ऐसे ही लेना है। अब आपको क्या करना है, ऊपर से बिल्कुल हल्का सा गुनगुना पानी, हल्का गुनगुना पानी लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम जैसे फिल्टर का होता है ना नॉर्मल टेम्परेचर का, उस तरीके का पानी यहाँ पे लेना है आपको।
अब इन चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करके और आपको ये पीना है रात को सोने से पहले, खाना खाने के एक घंटे बाद में और सोने के एक आध घंटे पहले। रोज़ाना आप सात दिन करके देखना। त्रिफला पाउडर जो है आपको रेडीमेड भी मिल जाएगा, आयुर्वेद के स्टोर से आप ले आए, बना बनाया मिल जाता है और बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है। आप थोड़ा ही छोटा डब्बा लेकर आएँ इसका एक बार में, और आपको फ़ायदा लगता है जब भी आपको ये समस्या होती है तो आप इस तरीके से ले सकते हो। जो तीन चार नुस्खे आपको बता रही हूँ ना, इसमें से आपको कोई भी एक कर लेना है। ऐसा नहीं है कि आपको तीनों ही करने हैं, नहीं, कोई भी एक नुस्खा आप आजमा लेना। अब अगली चीज़ है हमारे पास यहाँ पे सौंफ। दोस्तों सौंफ जो होती है ना, ये आपके पेट के लिए, नींद की समस्या के लिए, हड्डियों और जोड़ों के दर्द के लिए, स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और ख़ासकर नींद की समस्या के लिए आप इस तरीके से लेंगे ना तो जो आपके नींद लाने वाले हार्मोन होते हैं ना, उनको ये एक्टिव कर देती है। आप देखेंगे आपको पहले दिन से ही इसका असर नज़र आएगा। आपको क्या करना है, एक चम्मच सौंफ एक गिलास पानी में बॉईल करनी है और जब तक बॉईल करनी है जब तक कि वो एक कप बच जाएगा, यानी तीन हिस्से का पानी आपको उसका जला देना है जब तक उबालनी है। ये एक कप पानी बच जाएगा ना, फिर आपको क्या करना है, उसके साथ में आधा गिलास दूध लेना है और एक कप सौंफ का पानी, एक चम्मच सौंफ आपको केवल उबालनी है, उसका एक कप पानी बनाना है। और इस तरीके से दोनों को मिक्स करके नॉर्मल टेम्परेचर का आने पर आपको पीकर सो जाना है। साथ में आप एक चम्मच अगर मीठा दूध लेना पसंद करते हैं तो एक चम्मच मिश्री का पाउडर या शक्कर भी डाल सकते हो। तो इस तरीके से आपको रोज़ाना सोने से पहले एक गिलास भरकर दूध और सौंफ का जो पानी है वो मिक्स करके पीना है, खाना खाने के एक घंटे बाद में और सोने से एक आध घंटे पहले। तो इस तरीके से आप देखेंगे आपको पहले दिन से ही अच्छी नींद आनी शुरू हो जाएगी। बेहतरीन से नुस्खे हैं दोस्तों, पुराने ज़माने के नुस्खे हैं, हम हमेशा से देखते आए हैं। अब इसके बाद में मैं तीसरा आपको नुस्खा और बता रही हूँ। जो केले होते हैं ना, आपको केले लेने हैं दोस्तों। केले जो होते हैं ना, ये भी नींद की जो समस्या होती है ना, अनिद्रा की, इसके लिए बेहतरीन होते हैं। एक तो आप केले की चाय बनाकर पी सकते हो, उसका वीडियो भी मैंने पहले अपलोड किया हुआ है, अगर आप देखना चाहते हैं तो इसका अनिंद्रा के ऊपर ही वो वीडियो है, आप दे सकते हो। लेकिन जिनको चाय वगैरह नहीं लेनी है इसकी बनाकर, तो आप रोज़ाना शाम को दो केले खाकर सोए। वैसे बोलते हैं कि शाम को केला या फ्रूट नहीं खाना चाहिए, सही बात है, लेकिन जिनको नींद ना आने की समस्या होती है ना, उनको खाना चाहिए, उनके लिए ये फ़ायदेमंद होता है। जब तक आपको ये समस्या है तभी तक आप खाएं, हमेशा खाने के लिए मैं आपको नहीं बोल रही हूँ। केला एक ऐसा फ्रूट होता है दोस्तों जो आपको नींद दिलाने के लिए बेहतरीन होता है।
आपके जो नींद वाले हार्मोन्स होते हैं उनको एक्टिव करने के लिए ये बेहतरीन होता है। तो आप रोज़ाना जैसे आप खाना खाते हैं ना तो थोड़ा सा कम खाएं खाना, उसके बाद में आप दो केले ज़रूर खाएं जिनको ये समस्या है तो। और इस तरीके से सोने से पहले आप खाकर सो जाएं, आप देखेंगे कि आपको बेहद ही अच्छी नींद आएगी। तो तीनों में से आप कौन सा भी एक तरीका अपना कर देखना जिसको ये समस्या है तो। हो सकता है एक तरीका आपको सूट ना करे, तो आप इसमें से कोई भी, जैसे आपने तीन चार दिन एक आजमा लिया, तीन चार दिन दूसरा आजमा सकते हैं। तो इस तरीके से क्या पता आपको कौन सा नुस्खा जो है फ़ायदा कर जाए। तो और कभी-कभी क्या होता है, किसी को केला सूट नहीं करता है, किसी को कुछ सूट नहीं करता है, तो इसमें से कौन सा भी एक नुस्खा आप अपना सकते हो। सारे ही नुस्खे बेहतरीन हैं नींद लाने के लिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताना नुस्खा आपको कैसा लगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।